हाई फ्रेंट मैं आमी तुमार और आज कि इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि SEO friendly post कैसे लिखते हैं अगर आपको ब्लॉग website है और अपने ब्लॉग website पर SEO friendly post लिखना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कैसे लिखते हैं क्योंकि जो नए नए ब्लॉगर होते हैं या पोस्ट आर्टिकल अपने ब्लॉग पर लिखते हैं उनको तरीका पता नहीं होता है उनके ब्लॉग पर विव और नहीं आते हैं इस वीडियो में आपको SEO friendly post कैसे लिखते हैं यानि कि यह एक कहें तो on page SEO के अंतरगर आता है और on page SEO कर सकते हैं अपने blog पे और अच्छे से post लिख सकते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में notification bell icon कर दें और चोटा से एक रिक्वेश्टर फ्रेंड की वीडियो को लाइक से जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताईए कि यह आपके लिए फायदा रहा या नहीं रहा तो फिरेंड नंबर वऑन पे मैं आपको बताना चाहते हूं ब्लॉट का टाइडल सबसे नंबर वन ही से हम लोगी स्टार्ट करते हैं और ब्लॉक करते टाइटल यहां पर दिखें जैसे कि हम लिखें वाटसप से पैसे कैसे कमाएं और अगर आप लिख सकते हैं कि पैसे कैसे वाटसप से कमाएं तो यह थोड़ा सा गलत हो सकता है और यह टाइटल जो है कि यहां पर मैं आपको बता रहा हूं पचास से साथ करेक्टर का यहां पर लिखें टाइटल जो की काफी इंपॉर्टेंट है नमबर वन पर मैं आपको टाइटल बता रहा हूं सकेंड नमर पर मैं आपको बता रहा हूं अपने टाइटल के साथ क्या कीवाड यूज करें जैसे क यहां पर देखें लिखा है अब तरीके सबसे अच्छा तरीका तो फ्रेंड जैसे की फाइब तरीके हो गए या फिर टाप 10 हो गया या फिर फूल इंफॉर्मेशन हो गया फूल गाइड हो गया या फिर इस्टेप बाइस्टेप हो गया इस तरह के कीवर्ड यूज करेंगे फ्रेंड यहां पर जिसे टाइटल लिखने के बाद से यहां पर लिखेंगा फूल इंफॉर्मेशन थोड़ा सा पोस्ट जोए की गूगल जोए कि उनको फिर फ्रेंस देता है और काफी इससे हेल्प मिलता है आपकी पोस्ट को रेंग कराने में और मैं आपको बताता हूं वरशन आपके उटालिंग परमिंट कस्टम आप्यों तो हुआ कोई मतलम होता है एक दो तीन यं या फिर आजवार बहुत बहुत ऐसे यूजर को मैं मैं देखा हूं website बनाता हूं डेली डेजाइन करता हूं custom URL बिल्कुल उन लोग को सेट करने नहीं पता है तो यहां से custom URL करें यह सब on-page SEO के अंतरगत आता है और यह सब SEO post लिखने तरीका है तो यहां पर हमने लिखा है WhatsApp से पैसे कैसे कमा है और यह देखिए काफी अच्छा custom URL हमने यहां पर एड़ किया है इसे जो ही कि आपकी सर्च में आती है यह काफी इंपॉर्टेंट होता है और नेश्ट में आपको जो बता रहा हूं फूर्थ नमर पर वह भी काफी इसका इसका डीटेल यहां पर लेखेंगे तो थोड़ा सा अच्छा रहता है और जो है कि इससे रेंकिंग बढ़ती है और यहीं सर्च में दिखाता है चल्वार यहां को बता रहा हो खिए और कस्टम लिंक क्या होता है कि करेंगे विकी फीडिया उपन कर लेंगे इसमें बहुत सारे वेबसाइट का लिंक लगा होता है कश्टम लिंक जिसकी यहां पर वाड़्सेफ हमने लिखया तो बैठाट आर्एका यहां आपसेफसिएल वेबसाइट तो कस्टम लिंक अगर आप किसी वेबसाइट के बारें बता रहे हैं उसका रिवीव कर रहे हैं तो आप लिंक लगाया कीजिए कस्टम लिंक कि यह सारा आप लिए करना होगा आप जैसे कोई इमेज यहां से इंसर्ट करें गे सबसे पहले तो आपको इमेज का साइज पता होना चाहिए ब्लॉक पोश्ट में कौन सरी में साइज होता है और ज्यादा मतलब की लोडिंग ना ले फास्ट ऑपन हो ज़्याए ज्यादा के भी ना हो त उसके बास यहां पर लिग करेंगे तो यहां पर दिखिए सबसे पहले प्रक्षरडी का आफसन मिलेगा और यहां पर देखिए हमने एसे किया वाच्ट से पैसे कैसे का माई अगर कोई यूज़र सर्च करता है इमेज भी जाता है तो इमेज भी जाएगा make money whatsapp group 2018 यह एक keyword डाला है हमने image का नाम लिया है तो आप image को optimization कीजिए और यहां पर देखिए अगर आप caption लगाते हैं तो image का नाम लगा सेथे वह भी लगाई है यहां पर जैसे कि हम लिख देते हैं WhatsApp तो आपको भी ऐसे ही लिखना होगा image को optimization करना होगा और अच्छे से जो भी आपका main keyword होगा उसको highlight करने होगे जैसे कि यहां पर देखिए पांज तरीके हमने बताया तो यहां पर देखिए 123 और यहां पर देखिए यह यह और जो भी मेन कीवर्ड होते हैं इसको हाइलाइट करेंगे अभी जो मैंने आपको टिप्स बताया हूं एस्ट फेंडी पोस्ट लिखने का तो यही तरीका होता है अगर आप इसको फालो करेंगे तो आपका वेबसाइट जो है कि जल्दी रेंग करेंगा और आपकी सबस्थेऊ करेंगे तो बियुक्षा जिए करते हैं तो अपर यह कि तरीके तरीके पर तरीके बीडách सब्सक्राइब करें तो जिसे कि आप सकते हैं तो यह चोटा सा अगर हो सकता है कि आपको अगर जादेर समझन में ना है तो इसके बारे में एक पोस्ट लिख दूँगा आप जो कमेंट में बताएं पोस्ट लिखने लिए तो अच्छे से इस्टेप बैस्टेप और भी बताएंगे और इसको पढ़के अच्छे से कर सकते हैं थैंक्स फर वाचिंग